हाँ तो भाई ट्रेलर स्टार्ट होता है टाइगर की ये शॉट से, जहाँ टाइगर एकदम एक था टाइगर के जैसे खड़ा है। और ये सीन को देखकर ऐसा लगता है जैसे आखिर में टाइगर बाइक को उड़ा के हेलीकॉप्टर में जंप करता है, वो शॉट इसी के बाद आने वाला है, क्योंकि दोनों शॉट में टाइगर एक ही कॉस्ट्यूम में दिख रहा है। और अगर सच में ऐसा हुआ तो फिर इसका स्टार्टिंग यहाँ से नहीं होगा, इस शॉट से होगा। फिर एक बाइक चेस का एक्शन सीन देखने मिलेगा और उसके बाद टाइगर ऐसे बाइक उड़ाएगा और हेलीकॉप्टर में जंप करके चला जाएगा। हाँ अगर किसी को डाउट हो तो यहाँ देखो, तिरंगा कलर हमें यहाँ देखने मिल रहा है, मतलब ये इंडियन फोर्स का ही हेलीकॉप्टर है जो कि शायद टाइगर का मिशन के बाद उसे लेने आया है। अब इतना तक तो समझ में आ जाता है, पर इसी कॉस्ट्यूम के साथ जब टाइगर वो बाइक भगा रहा था तो एक शॉट में टाइगर के पीछे एक बंदा भी दिख जाता है, जिसे कि शायद टाइगर बचाना गया था कि क्या पता नहीं। पर टाइगर जब यहाँ से निकलकर हेलीकॉप्टर पर जंप करता है तो वहाँ हमें वो बंदा नहीं दिखता, तो वो गया कहाँ पता नहीं, शायद वो स्वर्गवासी हो गया होगा या फिर टाइगर का मिशन वो नहीं कुछ और होगा। आपको इसे लेकर क्या लगता है comment करके जल्दी बताओ। हाँ पर वो जो भी हो, एक बात तो नोटिस करने लायक है कि जिस बाइक को स्टार्ट करके इस ट्रेलर का स्टार्टिंग होता है उसी बाइक का रेस्ट इन पीस होने के बाद इस ट्रेलर का एंडिंग होता है। बोले तो स्टार्ट इसी से और खत्म भी। इसे आपने मिस कर दिया था ना, पता था। ठीक है, तो अगला शॉट में हमें देखने मिलता है एक महिला की सीन, जिसे देखकर पहले तो हमें लगने लगा था ये वार मूवी का वो शेरना पटेल है, पर गौर से देखने से पता चला ये वो नहीं है। इनका नाम आशा केल्लुनी या कहे स्टेज नाम रेवती है और वार की वो महिला के नाम स्वरूप घोष था। इसके बाद हमें देखने मिलता है टाइगर का ये फाइट सीन, जिसे देखकर लगता है ये पाकिस्तान का ही सीन है, क्योंकि यहाँ टाइगर के पीछे जो विंडो का डिजाइन दिख रहा है वैसा डिजाइन हमें टाइगर को पाकिस्तान में जहाँ रखा गया था वहाँ देखने मिला था। ये देखो, इसके साथ यहाँ भी जो डिजाइन है वैसा ही डिजाइन हमें टाइगर का उस सीन पे दिख रहा है। ऊपर से दोनों में कपड़े भी सेम पहने हैं, बस इस सीन में शॉर्ट और शूज उतार के सिर्फ टी शर्ट पहने हैं। इसके अलावा आप इसे भी नोटिस करो, जो इस फाइट के बाद आता है वो हमें टाइगर का उस सीन पे दिख जाता है। फिर आगे हमें विलन का एक सीन देखने मिल जाता है जहां वो बोल रहा है कि टाइगर ने उससे बीवी का प्यार, बच्चे की खुशी सब छीन लिया और अब उसकी बारी है। मतलब विलन का ये डायलॉग सुनने के बाद एक बात तो समझ में आ गया है कि टाइगर का मैसेज में जो टाइगर को गद्दार बताया जा रहा था उसका कारण यही बंदा बनने वाला है। पर ये समझ नहीं आया कि टाइगर ने ऐसा कब किया भाई। पहला पार्ट में तो ये भाई साहब लड़की के चक्कर में फंस गए थे, सेकंड पार्ट में तो ये भाई साहब उस नर्स वाले मिशन में रह गए थे और पठान में जो धांसू एंट्री किए थे वो तो बस ट्रेन एक्शन सीक्वेंस के बाद चले गए थे। तो ये विलन का बीबी बच्चा वाला खुशी कब छीना? हाँ मतलब भाई को मार दिया, दोस्त को मार दिया या बाप को मार दिया बोल के विलन बदला ले रहा हूँ बोल रहा होता तो समझ में आता। कहीं किसी फाइट में टाइगर उसका रिश्तेदार को किसी भी पार्ट में टपका सकता था, लेकिन ये बीबी बच्चा छीनने की बात कर रहा है तो टाइगर ऐसा कब किया पता नहीं भाई। शायद इसी पार्ट में आगे का किसी मिशन में टाइगर से ये हो जाए, फिर उसके बाद विलन टाइगर के पीछे पड़ जाए, ऐसा हो सकता है। वेट करके देखते हैं, रिलीज के बाद पता चल जाएगा। अगला सीन में हमें देखने मिलता है टाइगर का पकड़ा जाने वाला सीन, जिसे देखकर ये टर्की की इस्तानबुल का सीन लगता है, क्योंकि इसके बाद टाइगर का जो कार चेस देखने मिलता है वहां हमें ये फ्रेम भी देखने मिलता है, जो कि शायद हागिया सोफिया का है, पता नहीं, गूगल का तो यही कहना है। और ये सीन उसके बाद का सीन है। तो हाँ, टाइगर इस्तांबुल पे ही पकड़ा जाता है, पर उसे वहाँ रोक पाते हैं कि नहीं पता नहीं, क्योंकि टाइगर का ये कॉस्ट्यूम पे और भी कई एक्शन सीन देखने मिला है, जैसे कि पाकिस्तान का वो फाइट में, अब इस्तांबुल में, फिर ब्रिज सीक्वेंस में, और उसके बाद फिर से पाकिस्तान में जब टाइगर विलन के सामने बैठा है, यहाँ भी ये वही कपड़े में है। मतलब टाइगर इस कॉस्ट्यूम के साथ कब कहाँ कितने बार एक्शन करेगा ये पता नहीं। ऐसा ही वो पोस्टर वाला कॉस्ट्यूम के साथ भी है। इस कॉस्ट्यूम में टाइगर और जोया कई सारे सीन में एक्शन करते हुए दिख रहे हैं, पर सिर्फ इंडोर में, इसीलिए इसे एक बड़ा एक्शन सीक्वेंस भी कह सकते हैं, जहां जोया पाकिस्तान की आर्मी को निपटाते हुए दिख रही है, फिर पकड़ा जाते हुए दिख रही है, टाइगर स्वैग दिखा के लड़ते हुए दिख रहा है, तो कभी शेड होके फिर एंग्री मोड में आते हुए दिख रहा है। इनका ये कॉस्ट्यूम में भी बहुत से एक्शन सीन है भाई, इसे हम कब का एक्शन सीक्वेंस समझे, क्योंकि इसी सीक्वेंस में एक सीन पर विलन भी टाइगर से लड़ते हुए दिख रहा है। वैसे इसी फाइट का एक सीन में हमें ये रेड और व्हाइट फ्लैग दिख जाता है, तो क्या हम इसे इंडोनेशिया या मोनाको का सीन कह सकते हैं, क्योंकि उन दोनों कंट्री का भी ऐसा ही फ्लैग है। पर ये तो सिर्फ एक फ्लैग है भाई, जिसे कहीं भी लगाया जा सकता है, तो पता नहीं ये कहाँ का सीन है, आपको पता हो तो comment करके बताओ। फिर इसके बाद हमें टाइगर और जोया का ये शिप वाला सीन देखने मिलता है, जो कि अगेन एक था टाइगर का याद दिलाता है। ये भी शायद इस्तांबुल का ही सीन है, क्योंकि इनके पीछे ये जो टावर दिख रही है ये शायद गैलाटा टावर है, और शायद यही टावर पे हमें आगे टाइगर का एक और सीन देखने मिल जाता है। ये देखो, इस क्रेन से टाइगर जंप कर रहा है और इसके बाद शायद टाइगर इसके अंदर भी जंप करने वाला है, आगे हमें दिख जाता है। ठीक है, तो फिर आगे हमें टाइगर अपना टीम बनाते हुए दिख रहा है, और यहाँ ये जो फोन करता है भाई, पता नहीं क्यों जैसे पठान से बात कर रहा है जैसा लगता है, आपको भी ऐसा लगा क्या? खैर इसके बाद एक टीम लेकर चलता हुआ एक बंदा दिखता है, जिसे तोड़ मरोड़ कर देखे तो पता चलता है ये इमरान हाशमी है। फिर आगे रशिया का कुछ सीन देखने मिलता है, जहाँ भाईजान एक अलग ही अवतार में है, बिल्कुल वैसे जैसे एक था टाइगर में, मतलब भेस बदल के, पर यहाँ ये भागने की कोशिश नहीं कर रहे, किसी का गेम बजा रहे हैं। फिर इसके बाद दिखता है ये ब्लास्ट वाला सीन, जो कि लगता है नोएडा का सीन है, पर कहाँ का है पता नहीं। मतलब बोले तो भाई ये भी ठीक उन दोनों टाइगर मूवी के जैसे ही है, जिसमें कि इंडिया का सीन ना के बराबर है, लेकिन बाकी सारे कंट्री का सीन भर भर के है, और tiger 3 में भी वही देखने मिल रहा है। बाकी और क्या रहा, और हाँ वही जोया का टावल वाला फाइट, और उसके बाद टाइगर का फैमिली वाला सुख दुख का कुछ सीन और ट्रेलर खत्म। ट्रेलर में सिर्फ एक्शन दिखाया है भाई और कुछ नहीं, पर फिर भी ये काफी इंटरेस्टिंग तो लग रहा है भाई। ट्रेलर एकदम भयंकर है, जबरदस्त है, एक नंबर है, मान गए भाई, मानना ही पड़ेगा। अब देखो वो इस ट्रेलर में ना तो स्टोरी के बारे में ज्यादा रिवील किए और ना ही spy universe की कोई कनेक्शन दिखाए। हाँ मतलब पठान के टाइम वो ट्रेलर में कर्नल लुथरा को भी दिखा दिए थे ना भाई, पर इसका ट्रेलर में अभी तक कहाँ कुछ दिखाए है। spy universe बोले तो वार या पठान से अभी तक कोई भी कनेक्शन नहीं दिखाए है, जितना भी स्पेशल चीजें है उसे छुपा के रखे है। फिर भी ट्रेलर देखकर इतना मजा आ रहा है। हम spy universe छोड़ो, इसी का स्टोरी के बारे में सोच रहे हैं कि आगे क्या होगा, टाइगर का विलन से दुश्मनी कैसे होगा, टाइगर क्या करेगा, उसका फैमिली को कैसे बचाएगा, उसे गद्दार घोषित करने के बाद खुद को निर्दोष साबित कैसे करेगा, टाइगर पाकिस्तान से कैसे आएगा, ऐसे हजारों सवाल दिमाग में घूम रहा है और इसके लिए एक्साइटमेंट बढ़ा रहा है, वो भी spy universe से कनेक्शन जोड़े बिना। तो भाई सोचो इसमें spy universe का कनेक्शन दिखाने के बाद और पठान की कैमियो दिखने के बाद कितना मजा आने वाला है। वाह यार, हम तो इसके लिए बहुत एक्साइटेड है। अब आप बताओ आपको इसका ट्रेलर कैसा लगा। ये था tiger 3 trailer breakdown को लेकर एक छोटा सा वीडियो। हम इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।